हेलो बच्चों, तो Jharkhand Board की तरफ से बहुत बड़े अपडेट सामने निकल कर आ रहे हैं मैट्रिक व इंटर की परीक्षा को लेकर के। क्लास टेंथ और ट्वेल्थ वाले बच्चों का फाइनल एग्जाम के लिए बहुत बड़े अपडेट है, ठीक है, कि आप लोगों का जो एग्जाम रूटीन जो जारी किया है छः तारीख से होने वाला था, उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस हुआ है और आप लोगों का जो ऑब्जेक्टिव होने वाला है उसमें क्या ऑप्शन दिए जाएंगे कि नहीं दिए जाएंगे, पूरे इस वीडियो में आप लोगों को हम बताने वाले हैं। जितना भी मन में कंफ्यूजन चल रहा होगा पूरा कंफ्यूजन आज इस वीडियो में हम दूर करने वाले। तो वीडियो को आपको शुरू से लेकर अंत तक देखना है और शेयर सभी लोगों को कर देना है, अपने दोस्तों, अपने फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव को, ताकि सभी को पता चल पाए, ठीक है। देखिए क्या लिखा हुआ है पहला पॉइंट में ही, ठीक है, मैं पॉइंट वाइज हर चीज़ को समझाऊंगा, ठीक है। वर्ष 2024 में माध्यमिक और इंटरमीडिएट की परीक्षाएं एक ही टर्म में आयोजित की जाएगी। मतलब कि मेरे प्यारे बच्चों, आप लोगों को जो एम ओ एम आर दिया जाता था, पहले उसमें एग्जाम लिया जाता था, उसके बाद आप लोगों को उत्तर पुस्तिका दिया जाता था, फिर उसमें एग्जाम में, मतलब कि पहले ऑब्जेक्टिव बाद में सब्जेक्टिव। लेकिन इस बार जो एग्जाम में होने वाला है वो एक ही टर्म में होगा, एक ही टर्म में आप लोगों का फाइनल हो जाएगा। तीन घंटे का समय दिया जाएगा और तीनों घंटे में आप लोगों को करके और कंप्लीट करके और जमा कर देना, सिंपल सी बात है। अगले देखिए क्या लिखा हुआ है, अगला पॉइंट, वर्ष 2024 के माध्यमिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा बहुविकल्पीय प्रकृति के 30% अंकों के प्रश्न, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय आदि प्रकृति के 50 अंकों का प्रश्न और शेष 20% अंक आंतरिक मूल्यांकन के निर्धारित किया गया है। मतलब कि हमने आप लोगों को पहले भी बताया था बच्चों आप लोगों को कि 50 मार्क्स का आप लोग का सब्जेक्टिव आने वाला है, 30 मार्क्स का आप लोग का ऑब्जेक्टिव आने वाला है और ठीक है 30 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव आने वाला है और बाकी जो शेष बचा, ठीक है, टोटल कितना हो गया 80, जो शेष बचा बच्चों आप लोग का 20 मार्क्स इसका आपको स्कूल से दिया जाएगा, ठीक है। चलिए अब इस पॉइंट से हम लोग समझते हैं कि क्या बहुविकल्पीय जो प्रश्न दिए जाएंगे, क्या उसमें चार ऑप्शन दिए जाएंगे कि नहीं दिए जाएंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ है, बहुविकल्पीय प्रश्नों के चार विकल्प ए बी सी डी सही उत्तर के चयन हेतु दिए जाएंगे। इनमें से सही विकल्प के साथ साथ उसमें अंकित उत्तर की पुस्तिका भी लिखना आवश्यक होगा। ये मेन पॉइंट है बच्चों, मेन पॉइंट है, ठीक है। इसमें सिर्फ आपको ए बी सी डी करके छोड़ने देना है, उसका जो उत्तर होगा उसको भी आप लोगों को उत्तर पुस्तिका में लिखना होगा। चलिए बताते हैं आप लोगों को कैसे लिखना है। जैसे कि मान लो कि पहला क्वेश्चन आप लोगों का दिया हुआ है, मान लो कि पहला ऑप्शन आप लोगों का दिया हुआ है कि राशन कार्ड कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। मान लो इस तरीके का सवाल है, ठीक है। तो आपके ऑप्शन है ए नंबर में है, ए नंबर में है एक, बी नंबर में है आपका दो और सी नंबर में है आपका तीन और डी नंबर में है आपका चार, ठीक है। इस तरीके से दिया हुआ है। तो आप लोग जब उत्तर लिखोगे ना तो इस तरीके से लिखना होगा, क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन का हमारा सी सही है, इसलिए यहाँ पे आपको क्या करना होगा सी, और साथ साथ में आपको इसका उत्तर भी लिखना होगा। तो उत्तर इसका कितना था, तीन, तो तीन, क्लियर है, ठीक है। तो इसी तरीके का आप लोग को फिर क्वेश्चन नंबर दूसरा का सॉल्व करना होगा, तो यहाँ लिखना होगा क्वेश्चन नंबर टू, और टू का मान लो बी सही है तो बी लिख देंगे, और जो बी मिल जो ऑप्शन दिए हुए रहेंगे उसको आप लोग को यहाँ लिखना होगा। मतलब क्लियर हो गया आप लोगों को कि सिर्फ ऑप्शन नहीं देना, वहाँ पे जो उसके आगे जो क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, उसको भी आप लोगों को वहाँ पे लिख देना है, ठीक है, ताकि कंफ्यूजन ना हो, ठीक है, एग्जामिनर कंफ्यूजन कंफ्यूजन ना हो कि आप बी लिखे हो कि सी लिखे हो। जब आप उत्तर लिख दोगे तो वहाँ पर कंफ्यूजन ही दूर हो जाएगा एग्जामिनर का, ठीक है। चलिए आगे देखिए क्या लिखा हुआ है कि यदि प्रश्न संख्या उत्तर सी सही होगा तो परीक्षार्थी को उत्तर पुस्तिका में सी पी क्यू आर के रूप में लिखना होगा, जैसे हमने जो बताया, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्या इसके जो एग्जाम का जो डेट है उसमें चेंज हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है।
देखिए यहाँ पे क्या साफ साफ लिखा हुआ, परीक्षा आयोजन के कार्यक्रम एवं तिथि में किसी प्रकार का बदलाव नहीं किया गया है। मतलब कि जो आप लोग का जो रूटीन जारी हुआ है, ठीक है, जो रूटीन जारी हुआ है वो भी आप लोग को हम दिखाने वाले हैं, जिसके पास नहीं होगा वो भी आप लोगों को भेज देंगे। और हम नीचे दिखाने मेरे पास नीचे दिया गया है, ठीक है, रूटीन में रूटीन के भी आप लोगों को हम दिखाने वाले, तो टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। आगे हम लोग पहले इसको देख लेते हैं। केवल परीक्षा आयोजन के समय सारणी में निम्नलिखित परिवर्तित किया गया, मतलब सिर्फ आप लोगों का समय को चेंजेस किया गया है, यहाँ पे डेट को चेंज नहीं किया गया है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे टेन एग्जाम का है और यहाँ पे ट्वेल्व एग्जाम के लिए, ठीक है। देखिए नौ पैंतालीस से आप लोग का एक पाँच, एक से पाँच, एक, एक बजे, एक बजे कर पाँच मिनट तक आप लोग को दिया जाएगा, ठीक है, जिसमें आप लोग को ये जो था पहले बच्चों आप लोगों का पहले पहले वाला था, ठीक है, ये क्या था आप लोगों का पहले वाला था, लेकिन ये जो था पहले वाला था आप लोगों का जो जो कि आप लोग को ओएमआर में दिया गया था और फिर क्वेश्चन का अलग सा दिया हुआ था। लेकिन अभी का जो हुआ है चेंजेस वो समझना आप लोग, ठीक है, कि आप लोग का जो एग्जाम होगा ना वो टेंथ का नौ पैंतालीस से एक बजे तक होगा, ठीक है। टोटल तीन घंटा समय दिया जाएगा, मतलब कि दस से एक, दस से ग्यारह, ग्यारह से बारह, बारह से एक, मतलब कि जो पंद्रह मिनट शेष दिया जा रहा है, एक्स्ट्रा दिया जा रहा है, वो आप लोग का ये पेपर को पढ़ने के लिए एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है, ठीक है। लेकिन तीन घंटा का आप लोगों का क्या होगा, एग्जाम होगा। ट्वेल्थ, ट्वेल्थ वाले क्लास को लिए भी इसी तरीके से कितना बजे से, देखिए सेकंड सेटिंग में दो बजे से लेके दो बजे पाँच, पाँच बजे तक, ठीक है, पंद्रह मिनट आप लोगों को एक्स्ट्रा दिया जाता है ये पेपर को पढ़ने के लिए, ठीक है। देखिए आप लोग का जो रूटीन है इसी तरीके से बस आप लोग का एक ही रहेगा, ठीक है, ओएमआर में इस बार नहीं रहने वाला है। तो जैसे कि आप लोग हम टेंथ वाला हम दिखा दे रहे हैं आप लोग को कि देखिए आप लोग अगर मान लो कि सामाजिक विज्ञान का आप लोग का बारह तारीख को सामाजिक विज्ञान है, ठीक है, तो आप लोग का जो टाइम दिया रहेगा, ठीक है, हमने क्या बताया, नौ पैंतालीस से एक बजे तक, नौ पैंतालीस से एक बजे तक, मतलब कि तीन घंटा आप लोग का इसमें दिया जाएगा, जिसमें ऑब्जेक्टिव भी इसमें कंप्लीट कर लेना है और सब्जेक्टिव भी, ठीक है। उसी तरीके से आप लोग देख लीजिए अगला जो एग्जाम है आप लोग का सोलह तारीख को गणित को होने वाला है, हम मेन मेन सब्जेक्ट को आप लोग को दिखा दे रहे हैं, ठीक है। हिंदी का आप लोग का उन्नीस तारीख को होने वाला है, साइंस को आप लोग का इक्कीस तारीख को होने वाला है, और फिर संस्कृत का तेईस तारीख, और लास्ट आपको बच जाता है छब्बीस तारीख में आप लोग का अंग्रेजी हो जाएगा। इसी तरीके से आप लोग यहाँ पे ट्वेल्व वाले को भी देख सकते हैं, ठीक है। आपको पूरी परीक्षा रूटीन चाहिए तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे हमें मांग सकते हैं, वहाँ पे आप लोग को हम प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है। तो ये था मेरे प्यारे बच्चों अपडेट, ठीक है। बाकी कोई दिक्कत नहीं है, कोई चेंजेस नहीं है, बस क्या है आप लोग का एक ही एक ही पेपर में आप लोग का एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया। वीडियो अगर हेल्पफुल लगा है तो हमारे इस वीडियो को शेयर सभी बच्चों तक कर दे ताकि सभी को जानकारी इसका सटीक तरीके से मिल सके। और बहुत ही कम समय बचा हुआ है बच्चों, और इसी कम समय में आप लोग को बढ़िया से बढ़िया करना है, ठीक है। आप लोग को चैनल पे डेली अपडेट किया जा रहा है, ठीक है, डेली आप लोग का वीडियो अपलोड किया जा रहा है, बहुत सारे अपलोड है, बहुत सारे अपलोड होने बाकी हैं, तो आपको वीडियो को शुरू मीन्स चैनल को आप लोग को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को जरूर दबा लेना ताकि मेरे नए वीडियो जैसे आए तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए, ठीक है। पल पल के अपडेट के लिए आपको क्या करना है, घंटी को दबा देना है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.